तो अभी जो question 4 इसमें the traffic light at three different road crossing change after 24 seconds, 36 seconds and 54 seconds respectively तो यह आप बता है क्या कि traffic है ना traffic light रहती है traffic road पे ठीक है तो लाइट क्या कर हो रहे change होते है ठीक है तो वो तीन light है और वो change होता है पहला वाला होता है 24 seconds के बाद, फिर 36 seconds के बाद और फिर 34 seconds के बाद फिर 54 seconds के बाद फिर आगी कहती है है if they all change simultaneously at 10 15 a.m. मतलब 10 बज़ के 15 minute morning में तो वो एक साथ में इतने बज़े क्या करते है वो change हो जाते है एक साथ में इतने बज़े वो change होते है तीनों भी light ठीक है तो आगे क्या बुचा है then at what time will they again change simultaneously तो इतने बज़े मतलब 10 15 a.m. को अगर वो एक साथ में इतने हो रहे है तो इसकी कितने टाइम बाद अगें वो एक साथ में change होंगे तो मतलब कितने टाइम या पिकितने बज़े ठीक है at what time बुचा है न तो कितने बज़े इसके बाद कितने बज़े वो क्या होंगे एक साथ में change होंगे तो वह हमें निकालना है तो पहले हम क्या करेंगे same जैसा आपने पहले सवल किया yelcm निकालना है तो यelcm किसी solve करते है पता है आपको पहले वाले वीडियो में जाख ले ना से पहले जो दिये में ने वांडू 3 तक तो फिले 24 लेते चांब फिर लेंगे 36 फिर लेंगे 54 तो करते है डिवांड फिर इसको to see start 2019 इसको कहले तो इसको कहले तो 18 ना ये एंगा Ulis rearrange a पिर अगे ईश्य फिर आऊपेश्चौय और शिक्स आइगा इसको करते होतल ना इसको नहीं होता 27 आप इनों को भी 2 से नहीं होता 3 से करेंगे 3 1 जा 3 3 9 27 आगे इसको डिवाट किया 3 तो इसको दो होता इसने 3 1 जा 3 3 09 आगे इसको 3 से करेंगे तो 1 1 ही रहेंगा या अब है 3 को 3 से डिवेट किया तो 3 1 जा 3 1 आता 1 आ गया stop कर देना तो इसको LCM क्या होंगा LCM इन सबका multiply करेंगे तो 2 multiply 2 multiply 2 multiply 3 निचे लिखता भी जागने तो 3 multiply 3 multiply 3 कितना होता LCM तो LCM कितना होता 2 जा 4 2 जा 8 8 3 जा 24 24 और फिर multiply ये रहेंग लिखते 3 जा कितना होता 9 24 9 जा कितना होता 216 होता न तो मतलब इसका LCM कितना आ गया 216 किसका 4 का हमें निकालना क्या है 10.15 AM के बाद में 10.15 AM के बाद में वो कौन से टाइम पे कितने बचे वो एक साथ में क्या होंगे चेंज होंगे ठीक है एक साथ में क्या होंगे चेंज होंगे तो देको ये कितना ही क्या है सेकंद है सबी टाइम सेकन में दिया है ना आपको इसलिए सेकन हो तो तो यहां पर क्या 216 सेकन आ गया ओके तो अपने करना है अभी इतने टाइम के बाद तो 216 सेकन मतलब कितने मिनिट और कितने सेकन बता हो टूसिस्टे सेकन मतलब क्या अतना होता देखो 216 मतलब पहले यह तो पता है आपको one मिनिटमे कितने सेकन होता है शिक्स्ट्र तो इसको अगर हमने 60 से डिवाइट किया दो यतना आएंगा देखलो आप यहांप यह कर लेता हुए बारी किसमे 60 से अगर 216 से को डिवाइट किया तो 216 तीन 3 दो इतना होता 180 नीची कितना आएगा reminder में यहाँ पर 6 आएगा एलर माइस 80 तर 3 आएगा और यह तो 1 भी हो जाएगा 0 आएगा इतना आए 36 ठीक है मतलब यहाँ पर यह minute हो गया और यह second हो गया मतलब 3 मिनिट आएगा और 30 सेकंड आएगा 260 सेकंड मतलब 3 मिनिट और कितने सेकंड 36 सेकंड अभी में मिटा गेता मैं इसको इसका भी काम नहीं है ठीक है तो कितना आ गया 3 मिनिट 36 सेकंड ठीक है अब जो टाइम है उसमें हमें आट करेंगे इतना हो गया आपका तो आगी का मैं अभी नेक्स पेज भी लिखता क्या तो टाइम कितना है टाइम दिया आपको 10 बसके कितने मिनिट 15 एम इतना टाइम दिया है न तो इसमें हम क्या करेंगे आट करेंगे कितना 3 मिनिट तो यह तो आवर का हो गया आपका यह हो गया मिनिट का यह आप लिकी मिनिट 3 ओके और फिर कितने सेकंड 36 सेकंड तो इसको आट कितना आएंगा यह आगया 36 यहापे 15 प्लस 3 कितना होता यह 10 और यह यह आगर 10 मतलब कि वो इतने टाइम इतने बजय जो है वो एक दूसरी को अगेण क्या करेंगे अलब आगेण वो इतने टाइम पर चेंज होंगे टीके टो बस अब इसको लिखना है हमें वड में त्रेके तो इसको मुझे वर्ड में लखा भी तो विल चेंज अगें आप दे विल चेंज अगें साइमर्टेनेसली एट इतने बज़ें टीके टेन बचके 18 मिनिट 36 सेकंड ठीके मतलब 10 आवर 18 मिनिट 36 सेकंड एम ओके तो यह होगा है इसका आशर फोर का ठीके बाकी सब बन जैसा किया वैसे चे बज़े इतना है इसमें एक् झाल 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 झाल